नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल टेज सूरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो T3 अल्टरा 5G फोन में सिंपल मोड कैसे यान करें जी हां दोस्तों अगर आप भी वीवो T3 अल्टरा 5G फोन का यूज करते तो गाइज उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को अन करना होगा गाइज आप अपने फोन की शेटिंग को अन करना उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटाफेस ओपन हो जाएगा आपको देखे यापन पर क्लिक कर दीजीगा आपको यहां पर फैस्ट नंबर पर मिल जाएगा सिंपल मोड जो कि डी एक्टिविट है आप यहां से इसे आन कर दीजीगा जैसी आप यहां से simple mode on करोगे simple mode में आपके कुछ application कुछ इस प्रकार से demo होंगे आप यहां से add पर click करके आप यहां से जिस application को add करना चाहते हो यहां से आप click करके यहां से आप ok कर देंगे उसके बाद आपको जो भी application add करना है बस कुछ इस प्रकार से आप यहां से okay कर दीजएगा तो आपको देखें यहां पर हमारे सारे application यहां से एड़ होते रहेंगे तो यहां पर आपको आप मेशन को ऊनकारी चाहेंगे जैसा कि आपैंपीज को ग्लिकक करना है यहां से आपको प्लिक करना होगा तो आपको यहाँ पर तीन option मिलेंगे new contact, add exit contact और cancel option जैसा कि आप new contact पर click करोगे यहाँ से आप किसी का नाम लिख करके आप उसका number जो यहाँ पर save कर सकते हो कुछ इस प्रकार से आप save करके आप यहाँ से direct उसको call कर सकते हो या फिर आप यहाँ से add के वाले option पर click करके add exit contact पर click करना और आपके जो contact में number save रहेंगे आप उसकार click करके आप यहाँ से save कर सकते हो तो जैसा कि आप यहाँ से देख सकते हो हमने यहाँ से number save कर लिया उसके बाद हम आज आएंगे बैक आप इस पर click करके direct आप call कर सकते हो तो guys आपको अब यहाँ पर simple mode को off करना है तो आपको करना क्या होगा Guys आप यहाँ पर sharing वाले option पर click करना जैसे ही आप यहाँ पर setting वाले option पर click करेंगे आपको यहाँ पर देखें मिला है one simple view guys आप यहाँ पर first music पर click करेंगे आई होब गाईच आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन नएस टॉपिक नएस टी वीडियो तब तक के लिए बाई टेक ही एर